हमारे बीच विराजमान है महामंडेलेश्वर स्री स्वामी दिव्यानन्द पूरीजी महराज जो की पठान कोट से आए हैं उनके संबोधन के लिए भी हम उनसे आग्रह करते हैं कि वो अपने संबोधन के माध्यम से हमारा प्रूत्साहन करें बोलो भागेश्वरधाम की सन्यासी बाबा की भारत माता की गव माता की सत्सनातं धरम की ओम रामाय रामभत्राय रामचंद्राय वेद से श्रीर गुनात नाथाय सीतापते नमहा मनो जवं मार तुल्वेगं यतिंद्रियं बुद्धी मतां वरिष्टं वातात्मयं वानर युथ मुख्यं श्रीराम दूतं शरणं प्रपते अनन्त कोटी ब्रहमंड नायक करुनाले वरुनाले भक्त वत्चल सीता राम हनुमान भगवान के पावन श्री चरणों में कोटी कोटी दंडवत प्रणाम इस तपोस्थली इस सिद्ध पीट भागेश्वर धाम की पावन धरा को कोटी कोटी दंडवत प्रणाम मंच पर विराजमान आदरनिये पूजनिये अनन्त श्री भिभूशित श्रोत्रिय ब्रहमनिष्ट स्वामी गोविंद गिरीजी महराज मंच पर विराजमान भगवती सवरूपा अनन्त श्री भिभूशित श्रोत्रिय ब्रहमनिष्ट रितंबरा माताजी महराज मंच पर विराजमान बदरीनात भगवान के बड़े परमलाडले आधरनिय पूजनी यग्य समराड शरी बाल योगेश्वर जी महराज मंच पर विराजमान विश्व विक्यात कथा वाचक आधरनिय खृषन ठाकुर जी महराज के आतमघ्धे आत्मग्गे उनके ही सवरूप श्री इंद्रेश जी महराज और जितने वी व्रिष्ट महापुर्श बैटे हैं सबको नमन प्रणाम आज मैं पहली बार इस पावन धरा पर आया हूँ भागेश्वर धाम में पूझे महराज जी पठानकुर्ट पंजाब में कथा करने के लिए गए थे तो उस समय महराज जी के पास मैं कथा सुनने के लिए पहुँचा था तो मैंने वहाँ पर क्या देखा कई लोग अनेक परकार की बाते कर रहे थे कई परकार के वाद विवाद आदी कर रहे थे लेकिन उस समय जो मैंने अपनी आँखों से देखा वो मैं आपके समक्ष बताने जा रहा हूँ कि जब महराज जी कथा कर रहे थे तो उस समय इनके आसपास हनुमान जी महराज का प्रकाश गूम रहा था इस मंच पर इस धाम में ये सत्ते बात मैं कह रहा हूँ और उस समय मेरे अंदर क्या विचार आया कि जैसे सत जुग में भगवान वरहा रूप धार्न करके हिरनाक्ष को मारा और इस पृथवी को जल से निकाल कर जल के उपर स्थापत किया जैसे त्रेटा यूग में भगवान राम ने रावन को कुम्ब करन आदी राक्षिशों को मारा और धर्म की स्थापना की जैसे द्वापर युग में भगवान श्री क्रिशन ने कंस शिशुपाल आदी राक्षिशों को मारा धर्म की स्थापना की वही परमसत्ता जो है वही परिपुरुन परमात्मा सचिदानंद भगवान जो है वो द्रिंदर सास्त्री जी के रूप में इस धरा पर प्रगट हु है हम लोग कठा पढ़ते थे कि हमारे रिश्री मूनी महामुनी तब करते थे और वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंग जाते थे लोग हो जाते थे वो अपनी शक्ती के द्वारा दूसरे मन की बात को जान लेते थे और कई लोग क्या कहते थे ये सब कथा कहानियां बनी हुई है महराज कौन किसी के मन की जान सकता है कौन किस के मन की पहचान सकता है कर पूज ये द्रिंदर सास्त्री महराज जी के ऊपर जो हनुमान महराज जी की अपार कृपा है जो सन्यासी बाबा जी की अपार कृपा है गुरु किरपा ही केवलम गुरु की कृपा है ये बात सित करके बता दी कि हमारे सनातन में कितनी शक्ती है और हमारा सनातन क्या नहीं कर सकता हमारा सनातन जो है ये महान है वो सनातन की रक्षा के लिए हम सब जितने भी संत हैं इस मंच से मैं अस्वासन दिला रहा हूँ आदर्णिय दिरिंदर सास्ती जी महराज को के तेरा अखाड़े आपके साथ है सभी जितने भी अचारिय महामदलेशुर हैं सब आपके साथ है भारत के सभी संतों का आशिरवाद आपके साथ है आप और आगे बढ़ें और सनातन के लिए गरजें सभी संत महापुर्श आपकी जैसे श्रीर के अंदर रीड की हड़ी होती है और श्रीर उससे ही चलता है रीड की हड़ी के बिना नहीं चल सकता ऐसे ही महराज आपकी रीड की हड़ी सारे संत महापुरश हैं सभी महापुरश हैं और विशे दूसरा था कि जो हमारे मठ मंदिर आदी हैं उनको शरकार से कैसे मुक्ति दिलाई जाए मंदिर का पुजारी जो दिन रात भगवान की अराधना करता है उसको खाने के लिए कितना भोजन चाहिए महाराज दो टेम भोजन करेगा या तीन टेम भोजन करेगा उसका परिवार है वो कितना टेम भोजन करेगा दो टेम तीन टेम भोजन करेगा वो जो भी मंदिर का पैसा है उसको समाज की सेवा में ही लगाएगा मत सरकार के मन में भी भरांगती हो कि पता नहीं ये पुजारी पैसा कहीं और ले जाएगा जा संत पैसा पता नहीं कहां इकठा करेगा संत की वृती परौपकारी होती है हितकारी होती है संत परौपकारी कृष्टी से देखता है संत संगत का पैसा लोगों का पैसा अपने उपर निजी वर्तता नहीं है अपने उपर निजी इस्तेमाल नहीं करता वो संगत का पैसा गरीबों के लिए इस्तेमाल करता है संत का यही मानना होता है कि मेरे भारत का एक भी बच्चा गरीब न रहे महराज स्वामी ववेकानद महराज जब वदेश जात्रा के लिए गए सनातन का परचार करने के लिए तो उनको एक बढ़िया कमरे में ठहराया गया तो उन्होंने क्या किया कि पलंग जो बढ़िया था न उसके उपर नहीं सोये सरेना उठाया और भूमी पर सोये जो कमरा साव करने वाला आया उसने देखा कि स्वामी ववेकानद की महराज इतना बढ़िया पलंग त्याग कर इतना बढ़िया विस्तरा त्याग कर भूमी पर आसन लगाए है और इनका जो तकिया है जो सरहा है ये तो गीला है क्यों कारण उनसे पूछा कि महराज इतना बड़िया पलंग आपको मिला आप उस पलंग को त्याग कर भूमी आसन क्यों लिये हो भूमी की उपर क्यों लेटे हुए हो कहते मैंने संकल्ब किया है जब तक मेरे भारत की गरीबी दूर नहीं होगी तब तक मैं पलंग पर नहीं सोंगा मेरे भारत का एक एक बच्चा जो है वो अमीर होना चाहिए तबी तो विश्वी हिंदू ये जो हमारा भारत है ये बनेगा ये ही संकल्प लेकर हमारे दिनिंदर सास्ती जी माराई चले है और हम सब इनके साथ हैं सबी संतों का अश्रिवाद साथ है और देखो प्रियाग राज में अगले साल कुम्ब आएगा है न माराज और शुरुवात आपने कर दी है तीर परकार का तीरत एक बात कहकर वानी को विश्राम दूगा पहला स्थानिय तीरत दूसरा जंगम तीरत तीसरा घट में तीरत यहाँ पर तीनों तीरतों के दर्शन हो रहे हैं महाराज स्थानिय तीरत बाला जी महराज विराज माना भागेश्वरत सरकार यहाँ पर विराज माना है जंगम तीरत मुद मंगल में संत समाजू जो जग जंगम तीरत राजू सादू नाम दर्शन पुन्यम तीरत भूता ही सादवा, सादू के दर्शन ही जो हैं, वो तीर्थों का पुन्ने देते हैं, ये जंगम तीरत चलता फिरता तीरत, संत महापुर्ष जो इकत्पित हुए है यहाँ पर, और तीसरा घट में तीरत, हमारे घट में गंगा, जमुना, सरस्वती, प्रयाग, हरीद् व्रिंदावन, आयुत्या, और महराज, गुरू की किरपा से इन्हों ने अपने घट में तीरत प्रगट कियें, इसलिए यहाँ पर तीनों तीरतों का निवास है, और संकल्प हो चुका है, भारत को विश्व गुरू बनाने का, और हमारा सुभाक्य है, कि हमें ऐसे जशर् ऐसे तपस्वी, आदर्निय, निरिंदर, मोदी, परधान, मंत्री जी मिले है, और जिनकी प्रेरना से सारे संत महापुर्ष चल रहे हैं, और संतों की प्रेरना से वो चल रहे हैं, यही बात कहते हुए वाच्छ राम दूंगा, जदी कोई कटू वचन, जहां कोई बुरा श थाँ, और स्वाल है